Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे APPETITE STIMULANTS के बारे में। APPETITE STIMULANT मतलब कि ऐसे मेडिसिन्स कि जो आपको भूख लगने में मदद करती है। तो भूख लगने में मदद करने वाली दवाइयों की जानकारी हम आपको देंगे आज के VIDEO LECTURE में, और हम कर रहे हैं detail pharmacological study of drug acting on gastrointestinal tract, और उसमें आज का जो हमारा टॉपिक है वो है APPETITE STIMULANT. तो सीखते हैं डिटेल में अबाउट देयर फार्माकोलॉजी और जानेंगे कि किस तरह से ये मेडिकेशन अपना काम करती है, मतलब कि उनका वर्किंग एज वेल एज उनके साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह क्या होते हैं, उनके डोज वगैरह क्या होते हैं, और किस तरह से ये मेडिकेशन अपनी मैकेनिज्म ऑफ एक्शन देती है, वो सब सीखते हैं ये VIDEO LECTURE के अंदर ऑफ ए APPETITE STIMULANTS. तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for be in one lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series and VIDEO LECTURE on app PHARMAROCKS. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करिए PHARMAROCKS का Android application Google Play Store से, और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी उसको डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब सबसे पहले कॉन्सेप्ट समझिए APPETITE STIMULANTS के बारे में। तो APPETITE STIMULANTS मतलब कि ऐसे मेडिसिन्स कि जो आपको भूख लगने में मदद करती है। तो उनका बेसिक कॉन्सेप्ट यही है कि भूख लगने में मदद करने वाली दवाइयाँ मतलब APPETITE STIMULANT. तो उनका जो एक दूसरा नाम है दैट इज ओरेक्सिजेनिक, कि जिनको ओरेक्सिजेनिक भी कहा जाता है, और APPETITE STIMULANT is a drug, hormone और compound that increases the appetite and may induce hyperphagia. मतलब कि ये मेडिकेशन ड्रग्स के तौर पे भी काम करती है, कुछ ऐसी हार्मोन से और ऐसे कंपाउंड की जो आपकी भूख लगने में हेल्प करती है, और उनको दूसरे वर्ग में अंदर के अंदर ओरेक्सिजेनिक भी कहा जाता है। तो हाइपरफेजिया वो इंड्यूस करती है, उसका मतलब ये है कि they produce the strong sensation of hunger. ये पॉइंट समझिए कि ये मेडिकेशन जब कोई पर्सन लेता है तो उसके अंदर स्ट्रॉन्ग सेंसेशन प्रोड्यूस होते हैं अबाउट द हंगर और desire to eat after taking this medication. कि जब कोई पर्सन ये मेडिकेशन लेता है तो यहाँ पे ये जो आप देख रहे हैं क्लिप आर्ट के अंदर, उसके अकॉर्डिंग टू ये पर्सन को फिर ये मेडिकेशन लेने के बाद खाना खाने का मन होता है।
तो भूख लगने में ये मेडिकेशन जो है वो आपकी मदद करता है, आपकी हेल्प करता है और आपके बॉडी के अंदर जो भूख लगने की जो सेंसेशन है, हंगर के सेंसेशन है और जो डिज़ायर है कुछ खाना खाने की, वो एनहांस करेगी ये मेडिकेशन की, जिसके कारण उनको APPETITE STIMULANT कहा जाता है। तो उसके एग्जाम्पल्स देखते हैं। तो मेडिकेशंस के अंदर हम देखिए टैबलेट्स के अंदर तो ड्रोनाबिनॉल की जो टैबलेट, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मैरिनॉल ये जो ब्रांड है, तो ड्रोनाबिनॉल के टैबलेट एज वेल एज ये जो कैप्सूल्स अवेलेबल होते हैं मार्केट में, वो APPETITE STIMULANT के तौर पे काम करते हैं। फिर मैगेस्ट्रॉल एसीटेट, मैगेस्ट्रॉल एसीटेट का ये टैबलेट की जिसकी स्ट्रेंथ है फोर्टी एम जी, तो ये भी एक पावरफुल APPETITE STIMULANT के तौर पे काम करता है। फिर ऑक्सांड्रोलॉन की जिसकी टैबलेट है यहाँ पे देख सकते हैं टेन मिलीग्राम की, जो बेयर का ये फेमस प्रोडक्ट से प्रोडक्ट है ऑक्सांड्रोलॉन, तो वो भी APPETITE STIMULANT है। फिर अदर मेडिकेशंस के अंदर हम देखें तो मिट्राजेपिन है, प्रेडनिसोलोन एंड डेक्सामेथासोन। फिर सप्लीमेंट्स जैसे कि जिंक है, विटामिन बी वन है and omega three fatty acid भी APPETITE STIMULANT का काम करते हैं। तो अब जानना जरूरी है उनके बेसिक यूज़ क्या है। तो सबसे पहले बेसिक यूज़ हम समझे तो they are use to treat anorexia. तो एनोरेक्सिया आपको पता है कि मेडिकल टर्म है for the loss of appetite. कि यहाँ पे देखिए ये क्लिप आर्ट के अंदर कि ये जो पर्सन है उसके सामने काफ़ी सारे ये फूड एयर वेराइटीज़ है, बट उसको वो खाने का मन नहीं हो रहा है। तो उसका मतलब ये है कि उसको एनोरेक्सिया है, लॉस ऑफ APPETITE जो हम कहते हैं, भूख न लगने की बीमारी हुई है उसको। तो ऐसे पेशेंट की जिनको भूख नहीं लगती, लॉस ऑफ APPETITE मतलब कि एनोरेक्सिया है, उनको ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। तो anorexia means a loss of appetite और इनएबिलिटी टू ईट। आपकी भूख कम हो जाती है या फिर खाना सामने होने के बावजूद आपको ऐसे डिज़ायर नहीं होती वो खाने की, inability to eat, and it can be a symptom of various diseases. बहुत सारी ऐसी कुछ डिसीजेस होती है कि वो जब जो कि आपको हुई है तो उनके दौरान या फिर वो डिसीज़ का क्योर होने के बाद भी कई बार आपको भूख नहीं लगती, लॉस ऑफ APPETITE फील होता है, खाने का मन नहीं होता, उसकी डिज़ायर कम हो जाती है। तो उस वक्त ये मेडिकेशंस आपको हेल्प करते हैं to treat the condition of a anorexia. So this medication enhance the appetite and treat the condition of anorexia.
तो अब सभी के बारे में डिटेल में सीखते हैं, उनके मैकेनिज्म के कौन से क्लास के हैं ये, कौन से मैकेनिज्म इन्वॉल्व होती है और उनके साइड इफ़ेक्ट। तो सबसे पहले जो है वो है ड्रोनाबिनॉल की जो एक कैनाबिनॉइड है। तो ये है उसका मेन क्लास कि कौन से क्लास की ये मेडिकेशन है कि ये आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के लिए याद रखना है, वाइवास के लिए याद रखना है, थियरी बेस्ड एग्जाम के लिए याद रखना है। तो it is a cannabinoid and possesses anti emetic property. तो ड्रोनाबिनॉल के पास एंटी इमेटिक प्रॉपर्टी भी है कि जो नोजिया एंड वॉमिटिंग को प्रिवेंट एंड ट्रीट करने के लिए यूज़ करती है and act by stimulating the C B one receptor की जो हम कैनाबिनॉइड वन रिसेप्टर कहते हैं उनको ये स्टिम्युलेट करता है और जिनके कारण APPETITE भी स्टिम्युलेट होती है और साथों साथ नोजिया वॉमिटिंग के जो सेंटर भी इनहिबिट होते हैं और नोजिया वॉमिटिंग भी ट्रीट होगी। It can also stimulate the appetite and use for AIDS with anorexia कि एड्स के अंदर एड्स का जो पेशेंट है और उसको समझो कि एनोरेक्सिया का प्रॉब्लम है कि उसको भूख नहीं लग रही, खाना खाने का मन नहीं हो रहा, तो उस वक्त उसको ड्रोनाबिनॉल की ये जो कैप्सूल्स है वो प्रिस्क्राइब किया जाता है कि जिसकी स्ट्रेंथ आप देख सकते हैं फाइव मिलीग्राम। तो ये फाइव मिलीग्राम का एक वर्जन देख सकते हैं, this is also of ten milligram और ये तीसरा जो है टू पॉइंट फाइव मिलीग्राम का आप कैप्सूल्स देख सकते हैं। तो उसके साइड इफ़ेक्ट्स जाने तो कन्फ्यूज़न होता है, dizziness and drowsiness, hallucination and low mood. तो ये सब उसके कॉमन कुछ साइड इफ़ेक्ट है कि जिसको हम कहते हैं कि और ड्रॉसीनेस फील होना ये टैबलेट्स लेने के बाद, डिजीनेस जैसा फील होता है, नींद आती है, ड्रॉसीनेस फील होता है, कन्फ्यूज़न रहता है कई बार आपको, हेल्यूसिनेशन होते हैं एंड जो मूड है वो लो हो जाता है। तो ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप होते हैं आफ्टर टेकिंग this ड्रोनाबिनॉल। उसके बाद हम समझे मेगेस्ट्रॉल जो एसिटेट है तो it is a progesterone based medication कि जो हमने बात की थी कि ये APPETITE STIMULANT में कुछ ड्रग्स है, कुछ ऐसे हार्मोन्स है, कुछ स्टिम ऐसे सप्लीमेंट्स वगैरह है कि जो आपको हेल्प करते हैं APPETITE को स्टिम्युलेट करवाने में। तो जो मेगेस्ट्रॉल की जो हम बात करते हैं तो मेगेस्ट्रॉल इज़ ए प्रोजेस्टेरॉन, ये प्रोजेस्टेरॉन है and doctor prescribe to boost appetite in people with anorexia, cancer, HIV और एड्स। कि कई बार एच आई वी एड्स के अंदर, कैंसर के अंदर पेशेंट को भूख नहीं लगती, भूख फिर APPETITE लॉस हो जाती है, तो उसको ट्रीट करने के लिए भी मेगेस्ट्रॉल एसीटेट जो है वो यूज़ होता है और उसकी जो स्ट्रेंथ है वो 40 मिलीग्राम के आप यहाँ पे देख सकते हैं कि megestrol acetate tablet as per IP जिसकी स्ट्रेंथ है 40 एम जी। उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हम देखें तो side effects of this megestrol acetate include the stomach upset, mood changes and sleep problems. Serious reactions, uh, swelling due to the fluid buildup in the tissues, onset or worsening of diabetes and blood clot. तो यहाँ पे जो है वो कुछ कॉमन साइड इफेक्ट है कि जैसे स्टमक अपसेट होता है, मूड चेंजेस होते हैं, स्लीप प्रॉब्लम होना, ये सब उसके कॉमन साइड इफेक्ट है। बट जो सीरियस साइड इफेक्ट्स की हम बात करें तो स्वेलिंग होना due to fluid buildup in tissues and onset और worsening of diabetes and blood clot भी हो सकता है। तो ये कुछ उसके सीरियस साइड इफेक्ट भी डेवलप होते हैं। तो अगर आपको ये मेडिकेशन लेने के बाद ऐसे कोई साइड इफेक्ट्स आपको फील हो रहे हैं तो तुरंत आपको PHARMACIST या फिर आपके हेल्थ केयर प्रोवाइडर को कांटेक्ट करके तुरंत आपका मेडिकेशन जो है वो चेंज करवाना चाहिए। फिर दूसरा जो है दैट इज़ ऑक्सांड्रोलॉन। तो ऑक्सांड्रोलॉन जो है वो स्टेरॉइड है, oral steroid that help in people to gain the weight after the surgery, trauma and chronic infection. तो जो APPETITE STIMULANT है उसका एक और यूज़ रहता है कि वो आपको वेट गेन करवाने में हेल्प करते हैं। कि एनोरेक्सिया जब किसी को होता है, लॉस ऑफ APPETITE होती है, तो उस वक्त जो वेट है वो काफ़ी रिड्यूस होता है। तो रिड्यूस हुआ वेट को इंक्रीज करवाने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो हेल्पफुल साबित होती है कि ऑक्सांड्रोलॉन जो है वो आपका वेट गेन करवाता है और ये स्टेरॉइड क्लास का मेडिकेशन है। तो यहाँ पे जो आप उसके टैबलेट देखो तो 10 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में वो अवेलेबल होते हैं ये, और उसका फेमस मैन्युफैक्चर है ये Bayer. The most common side effect of oxandrolone includes the acne, changes in sexual desire, deepening voice, excessive hair growth. मतलब कि ये मेडिकेशन लेने के बाद आपको एक्ने हो सकता है, सेक्सुअल डिजायर्स चेंज हो सकती है, deepening voice, excessive hair growth, hair growth increase हो सकता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल को वो इरेगुलर कर सकता है, मूड चेंजेस करवा सकता है आपको, और स्टमक अपसेट। तो ये सब, अ, जो साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप होते हैं आफ्टर टेकिंग दिस ऑक्सांड्रोलॉन।
आगे सीखते हैं इसके बारे में। दूसरे जो मेडिकेशन है APPETITE STIMULANTS के अंदर, तो अदर मेडिकेशंस। तो हमारे पास ये तीन एफडीए अप्रूवल मेडिकेशन तो है। एक है मेगेस्ट्रॉल एसीटेट, दूसरा हमारे पास है ऑक्सांड्रोलोन एंड तीसरा है दैट इज ड्रोनाबिनॉल। तो ये तीन हमारे पास ऑप्शन है कि जो एफडीए अप्रूवल है, बट कुछ ऐसे मेडिकेशन भी है कि जिनके, अ, साइड इफ़ेक्ट्स के तौर पे, एडवर्स इफेक्ट के तौर पे APPETITE जो है वो इंक्रीज होती है। Some other medication have a side effect of increasing appetite. तो वो हम देखें तो ऑफ लेबल वो कई बार प्रिस्क्राइब किए जाते हैं पेशेंट को, जिसके एग्जांपल है कि एंटी डिप्रेसेंट जैसे कि मिट्राजेपिन। तो मिट्राजेपिन जो है वो वैसे तो एंटी डिप्रेसेंट ड्रग है, मेन कैटेगरी है उसकी एंटी डिप्रेसेंट, बट जब कोई एंटी डिप्रे-, डिप्रेशन का पर्सन ये मिट्राजेपिन एंटी डिप्रेशन के तौर पे यूज़ करता है तो उसको साइड इफ़ेक्ट के तौर पे उसकी APPETITE जो है वो इंक्रीज होती है। फिर जो कुछ कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स है जैसे कि प्रेडनिसोलोन है, डेक्सामेथासोन है, वो भी जब कोई पर्सन लेता है तो साइड इफ़ेक्ट के तौर पे वो मेडिसिन्स खाने के बाद आपकी APPETITE जो है वो आपकी हंगर है वो एनहांस होती है, इंक्रीज होती है। फिर बात आती है सप्लीमेंट्स की। कुछ ऐसे सप्लीमेंट्स की जिसके अंदर हम देखें यहाँ पे तो जिंक है, विटामिन बी वन की जिसको हम थायमिन कहते हैं, तो वो आपकी APPETITE जो है वो एनहांस करवाते हैं, इंक्रीज द APPETITE. तो ये हो गया विटामिन। तो बी वन जो है वो हम जानते हैं कि वो विटामिन है एंड जिंक जो मिनरल है। तो ऐसे ये मिनरल्स एंड विटामिन्स भी ज़रूरत होती है, इसलिए आप देखो कई बार जब आपको भूख नहीं लगती और ऐसे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं तो आपके हेल्थ केयर प्रोवाइडर, आपके डॉक्टर या फिर PHARMACIST आपको ये मल्टीविटामिन्स के सिरप देते हैं कि जिसके अंदर विटामिन ए भी है, बी वन है, B two, B five, B six, B twelve, सभी मल्टीविटामिन है, साथ में मिनरल्स के अंदर जिंक एंड आयरन भी है। तो ये जो सप्लीमेंट्स होते हैं वो भी आपकी भूख लगने में हेल्प करते हैं, APPETITE को एनहांस करते हैं। However, this usually only work in person has a deficiency in this nutrient. But ये तभी काम करेगी कि जब आपको जिंक की डेफिशिएंसी है आपके बॉडी के अंदर, बी वन की डेफिशिएंसी है और उसके कारण आपको समझो कि भूख नहीं लगती, तो उस वक्त ये मल्टीविटामिन सिरप या फिर zinc and vitamin B one containing syrup आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होता है।
कुछ अदर सप्लीमेंट्स देखें जैसे कि omega three fatty acid may also boost and increase the appetite. तो आपको ऐसे फूड वगैरह सिलेक्ट, सिलेक्ट करने चाहिए कि जिसके अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड हो। तो इस तरह से आप अपना न्यूट्रिशन एंड डाइट सेटअप करके भी APPETITE जो है वो स्टिमुलेट करवा सकते हैं, इंक्रीज करवा सकते हैं कि जिससे भूख भी आपको लगे और समझे कि वेट रिड्यूस हो गया आपका, काफ़ी रिड्यूस वेट है, तो APPETITE STIMULANT लेने के बाद आप जो है वो वेट गेन भी करवा सकते हैं। तो ये था special lecture about the appetite stimulant. Get our lecture notes and PDF on PHARMAROCKS app कि जो आपको अफोर्डेबल प्राइस में मिलेंगे। Study material PDF file. Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप कि ये nine four two six one WhatsApp helpline number है। ज्वाइन कर सकते हैं various courses on app PHARMAROCKS कि जहाँ पे STUDY MATERIAL है, टेस्ट सीरीज भी है, वीडियो लेक्चर्स भी है and you can ask on a query also. तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Android app on Google Play, Apple iPhone app on App Store. Thank you for attending this lecture. Good luck and all the best.